नमस्कार, मैं हूं शिवांगी और आप देख रहे हैं news10india। आज इस वीडियो में जानेंगे पाकिस्तानी मौलाना खादिम रिजवी के जहरीले भाषण सुनकर गुजरात में लोगों ने ली युवक की हत्या। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया लाइक और सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें। गुजरात के धंधुका शहर में आपत्तिजनक फेसबुक पोस्ट लिखने के बाद एक शख्स की कुछ दिनों पहले हत्या कर दी गई, जिसके चलते अब इस हत्याकांड की जांच कर रहे गुजरात के आतंकवाद निरोधक दस्ते ने तीन आरोपितों को गिरफ्तार करके खुलासा किया है कि इस हत्याकांड के तार पाकिस्तान के जहरीले मौलाना खादिम रिजवी के नफरत फैलाने वाले वीडियो से जुड़े हुए हैं। बता दें कि मौलाना खादिम रिजवी पाकिस्तान के मुस्लिम कट्टरपंथी गुट तहरीक ए लब्बैक का मुखिया था। नवंबर 2020 में साद रिजवी की कथित रूप से आईएसआई के इशारे पर हत्या कर दी गई थी। वहीं गुजरात के धंधुका हत्याकांड के आरोपितों ने स्वीकार किया है कि वे पाकिस्तान के मौलाना के जहरीले वीडियो से वीडियो से भ्रमित हो गए थे। इतना ही नहीं, दिल्ली में के दो मौलाना भी उन्हें ये पाकिस्तानी मौलाना के वीडियो देखने के लिए उकसा रहे थे, जिसके बाद गुजरात एटीएस ने एक मौलाना को दिल्ली से गिरफ्तार कर लिया है। एटीएस के मुताबिक इन युवकों को अकेले ही हमला करने के लिए कट्टरपंथी विचारों से भरा गया था। इसके अलावा इन युवकों को हमलावर बनाने के लिए हमलावर बनाने के लिए पाकिस्तानी मौलाना साद रिजवी के वीडियो दिखाए गए थे।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि हर वीडियो सबसे पहले देख पाएं। आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।